पानी पीने से कई बिमारिया दूर रहती हैं ये तो लगभग सभी जानते हैं लेगिन क्या किसी पानी से हाथ पाऊंदोने से भी चर्म रोग ठीक हो सकता है ये एक अनुक़्ी बात है एसा ही एक कुंड गवालेर में हैं जिसके पानी को पीने और इसमें हाथ पेर धोने से रोगी का चर्मरोग समाप्त हो जाता है। आईए जानते ही इस कुंड के बारे में जिस कुंड के विशे में हम आपको बता रहे हैं। वहां गवालियर दुर्ग पर इस्ति थे इसे सूरज कुंड के नाम से जाना जाता है। इस कुंड का निर्मान लगभग आठवी सताब्दी के दोरान तत कालेन राजा सूरज सेन दारा करवाया गया था। लोग कथाओ के अनुसार जहां आज यहां तालाब है वहां उस समय एक घना जंगल हुआ करता था। एक बार राजा सूरज सेन सिकार खेलते खेलते महां तक आ गए और उन्हें प्यास लगी तो उन्होंने देखा कि एक रिसी ध्यान मगन बेटे हुए हैं तो वे उन महात्मा के पास गए और उनसे पीने के लिए पानी मांगा तो महात्मा ने पानी दिया और राजा मही प्रिकार के चर्म रोग से गीडी थें महात्मा ने उनसे कहा पास ही एक कुंडी से जल से हाथ पाउंध होने को कहा इस कुंडी से निकलने वाले जल से हाथ पाउंध होने से एक तरफ जहां राजा की ठाकावाट दूर हुई वहीं दूसरी तरफ उनका त्वचा संबंदी रो इस कुंडी से निकलने वाले जल को सनरक्षित करने के लिए लगबग 22 मीटर गहरे तालाब का निर्मान करवाया, साथ ही बाउंडरी करवा कर उसके एक बावडी का भी रूप प्रतान किया, जो आज भी मुझूद है। कुंड की देखरे करने वाली रजनी ने बताया कि उनका परिवार लगबग 8 पीडियों से यहां पर है, तालाब में जाने के दो मुख्य मार गहें, उन्होंने बताया कि आज भी लोग हर रविवार को यहां आते हैं, इसी आसमी कि इस कुंड में नहा कर या पानी में हाथ पा में इस कुंड का पानी बेहत गंदा हो चुका है, जिसका प्रियोग करने से लोग अक्सर कत्रा ने लगी ही, पिलार के लिए इतना ही खबरों का सिलसिला लगातार जारिया बने रही है, हमारे साथ, नमस्कार